हाई गाईज वेलकम बेकर माई चानल मैं हूँ सुगम और मेरे चानल पर फिर से एक बार आपका स्वाधत है तो बहुत सारे लोगों का मेरे पास मैसेज आ रहा था कि उन्हें पीरियड्स थी मन्थ से पूर मन्थ से सिक्स मन्थ से नहीं हो रहे हैं कि इवन सेवन तो एट मन्स पारे लोगों के भी मैसेज मेरे पास आए है कि सुगम मुझे इतने पिनों से पीरियड्स नहीं आ रहे हैं और जब मैं चेक करती हूँ अपना मिलब जो मैरेड्स है अगर वो किट में चेक करते हैं तो उसमें प्रेगनेंसी भी नहीं आती है और वो काफी परिशान है जिसके वजाए से उनने काफी अपी मेडिसिन भी की तो फाइदा नहीं हो रा है यानि जब तक वो मेडिसिन करते हैं पीरियड आता है temat जो में बन कर देते हैं तो हो आज मैं उसी का एक बहुत ही एपस्थ हो यानि कि हन्रट परसंट टेस्टेड इस रेसिपी के लिए क्या लेना है इस रेसिपी के लिए आपको गाजर के बीज लेने है जो बीज की शॉप होती है आपको एसली आपके गाजर के बीज मिल जाएंगे आपको एक टेबल स्कून ले बो लेना है I think काले तिल हर घर में होते हैं मतलब कि वो ग्रॉस्वी में सब के होते ही होते हैं तो एक चम्मच आपको बोलेना है मैं सबसे पहले एक चीज़ बताना चाहूंगी कि दो या तीन इंग्रीडियen है इस रेशिपी लिफ्रेटी के ये डिपेंड करता है आपकी बोड़ी पे आगे बात करूंगी कि किन लोगों के लिए दो ヒर अंग्रेडियान हैं य Song और आपने पीशन वह जो आपने पीशन रयाना तो घिमिकैस पे ढंग को तब तक पकाना है जब तब वो आधा ग्लास ना हो जाए इसे आपको सुबे और शाम लेना है यह उन लोगों को करना है जिनकी बॉड़ी हलकी सी गरम रहती है तो जैसे कि कुछ लोगों को पता होता है कि उनकी जो बॉड़ी की तासीर है वो गरम है तो वो उसे दिन में जैसे जादा ब्लॉके आजिएत फोन दो गड्ले जिनकों पुह मठीज था झाल गज़नी दो एक बाड़ने, अब मेघन वह से लोयाई तो इस तरह से आपको यह ऐ करना है है अब में बात कर थे हुँ जिन का % low थे है अनुकि उन लोगों का एक चीज और एड़ करनी है, बथुआ की बीज, I think बथुआ की बीज, I think बथुआ की जानते हैं, जिसका साग आप खाते हैं, उसके में आपको जो बीज भंडार होता है, वहाँ पे ऐसली मिल जाएंगे, सिफ आपको हाट टेबल स्पून ये डालना है, तो इससे क्या है, कि जिन लोगों को बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज हैं, यानि की एट मंद से, सिक्स मंद से, उनको ये प्रॉबलम पूरी तरह से हट जाएगी, और जो गाजर की बीज होते हैं, और जो हमारे बथुआ के बीज और काले तिल के बीज होते हैं, वह हलके हलके गरम होते हैं, जब जिनकी बोडिक ठंडी रहती है, वह बथुआ के भीज आट कर लें, अगर बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज है, जैसे जो जिनकी तासिर ठंडी होती है, तो वह बथुआ के भीज आट कर सकते हैं, लेकिन हाट टेवल स्पोन से थोड़ा सा काम करें तो, इससे क्या है, आपकी लंबा ब्लॉकेज जो है, 6 मन से, 8 मन से, उसको ये मतलब 100 नी 200 परसंट सही करेगा, अब बात आती है, कि आपको इसे कितने दिन तक लेना है, बहुत से लोगों के मन में एक कोशन होगा, कि माल लीज़े हमारी पीरियट्स आने लगें, क्या फिर भी हम इसे कंटीनिव रख पेशन्स बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, 3 मन से कंटीनिव लीज़े और उसके बाद आप देखिए, आपका जो ब्लॉकेज़ टूटेगा, और जो पीरियट्स है, वो रेगुलर ने लगेंगे, जिनको दो महीने की प्रॉब्रम है, उनका रिजर्ट बीस से पच्छेस द जब आपने यह सुबे-शाम वाला प्रोसेस करके लिया और आपको पीरियट रेगुलर हो गया, तो आपको क्या करना है, जैसे कि माली जे आपका पीरियट की डेड़ आठ तारिक है, तो आपको एक तारिक से गाजर का एक चमच डाल के डेड़ गलास में और वो हाप गलास हो जाए, तब तक आपको इसे रेगुलर एक टाइम पीना है, जब तक आपका पीरियट ना हो जाए, यानि आपको आज आठ तारिक हो गया है, तो आप गाजर के बीच का लेना छोड़ देंगे, तो इस तरह से आपको यह करना है, यानि कि बिल्कुल भी परिशान होने के नहीं है, कि इसे life time लेना है, और क्या करना है, यह करिए, और यह आपको 3-6 मände करना है जब आपके पीरियोड साथ आथ, आपको यह जो गाजरवाला नुस का करना है, और जब आपके 6-7 मन तक रेगुलर पीरियोड आए, और रेगुलर आप गाजर का वाला मैθर अपना रह तो पीरियट जब तक नहीं आ रहे हैं तब आपको 3 इंग्रिडियन वाला वाटर लेना है जब पीरियट आने लगें तो उसे रेगुलर करने के लिए यानि हमेशा के रेगुलर करने के लिए आपको गाजर के बीज वाला नुस्का करना है इस चीज में डिफ्रेंस तो आप उसमें बद्धुआ के बीश डालेंगे लेकिन हाफ टेबल स्पून से कम डालेंगे अगर मेरे इजी सी रेचिपी पसंद आई हो और मेरे चानल आपको इंफोर्मेटिव लगता हो तो मेरे चानल को लाइफ करिए इस वीडियो को भर-भर के लाइफ करिए और मेरे इंस्ट्राग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं सुगम शंशाइन करके मेरा फेस्बुक पेज भी लाइक कर सकते हैं फैट टू आउसम से और मुझे मेल भी कर सकते हैं सुगम.amit at the rate of gmail.com तो मिलती हूँ बहुत ही जल्दी एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए झाल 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 झाल